Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with knowledge and curriculum, जिसके हमने कुछ टॉपिक्स लास्ट वीडियोस में देखे हैं, जिसके अंदर मैंने आपको बताया था नॉलेज curriculum क्या होता है, ये आपस में कैसे इंटर रिलेट करते हैं, या इनका अर्थ क्या है, क्या क्या इसकी आवश्यकता है हमारी एजुकेशन में। नेक्स्ट हमने देखा था curriculum और सिलेबस क्या होता है, curriculum किस तरीके से सिलेबस से अलग है, सिलेबस सिलेबस और जो हमारा curriculum है उसके अंदर क्या क्या डिफरेंसेस हैं। नेक्स्ट हमने उसके बाद एक टॉपिक और पढ़ा था जिसके अंदर था कि जो हमारा curriculum है उसका पूरा फ्रेमवर्क कैसे डिज़ाइन किया गया। तो अगर आपको ये सारी वीडियोस देखनी है तो मेरे चैनल में मेरे मेरे चैनल के प्लेलिस्ट के अंदर जाके आप nd year की वीडियोस में इन सब वीडियोस को देख सकते हैं। सो नेक्स्ट आज हम स्टार्ट करेंगे शिक्षण एवं अनुदेशन यानी teaching and instruction, कि teaching किस तरीके से अलग है इंस्ट्रक्शन से। वैसे तो हम ये मानते हम मानते हैं या हम ये कह लें कि विद्यालय में जो टीचर्स हैं या अदर कोई समाज का व्यक्ति है वो यही समझते हैं कि जो अनुदेशन इंस्ट्रक्शन होता है और ये teaching एक जैसा ही है, क्योंकि जब तक इंस्ट्रक्शन एक मिलेगा नहीं तब तक बच्चा कोई भी पढ़ेगा नहीं, मतलब वो स्टडी में ध्यान नहीं देगा। तो इंस्ट्रक्शन शिक्षा में ज़रूरी है, लेकिन इंस्ट्रक्शन जो होता है हमारा अनुदेशन वो किस तरीके से शिक्षा से अलग है, teaching से अलग है। तो सबसे पहले हम देखेंगे फर्स्ट पॉइंट कि शिक्षण क्या है और अनुदेशन क्या है, इन दोनों के ही एक एक पॉइंट हम साथ साथ में लेके चलेंगे। तो सबसे पहला हम देखेंगे कि शिक्षण अधिक व्यापक प्रक्रिया है, मतलब शिक्षण जो है वो अधिक व्यापक, मतलब वाइडर लेवल की प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है वाइडर लेवल की। इसी तरीके से हम अनुदेशन में देखेंगे कि इंस्ट्रक्शन क्या है, अनुदेशन अंतर्निहित है, अनुदेशन क्या है, अंतर्निहित है। नेक्स्ट हम देखेंगे सेकंड पॉइंट शिक्षण के अंदर, इसके अंदर क्या है, अनुदेशन से तात्पर्य शिक्षण की प्रक्रिया नहीं है। अनुदेशन का मतलब शिक्षा की प्रक्रिया नहीं है, उसको शिक्षा नहीं मानी जाएगी, शिक्षण नहीं माना जाएगा, teaching नहीं मानी जाएगी। इसी तरीके से सेकंड पॉइंट हम देखेंगे अनुदेशन का, इंस्ट्रक्शन का, जिसके अंदर है जो शिक्षार्थी को पारस्परिक संबंधों के बिना कुछ उद्देश्यों की ओर प्रभावित करती है। मतलब जो शिक्षार्थी को, यानी शिक्षार्थी का मीनिंग क्या होता है, स्टूडेंट, विद्यार्थी। तो आप कंफ्यूज मत होना कि शिक्षार्थी और विद्यार्थी अलग होता है, या शिक्षार्थी हमारा टीचर होता है, शिक्षार्थी भी एक विद्यार्थी यानी स्टूडेंट या छात्र होता है कक्षा का। तो इसके अंदर है जो शिक्षार्थी को पारस्परिक संबंधों के बिना, मतलब पारस्परिक संबंधों के बिना ही कुछ उद्देश्यों की ओर प्रभावित करती है, कुछ उद्देश्यों की ओर, यानी इंस्ट्रक्शन के अंदर कुछ उद्देश्यों की ओर वो उसको प्रभावित करती है, यानी स्टूडेंट को। तो teaching के अंदर हम थर्ड पॉइंट देखेंगे, शिक्षण व्यक्तित्व के अनेक पक्षों, यानी व्यक्तित्व जो है एक पर्सनैलिटी है, इंडिविजुअल है, उसके अनेक पक्षों को प्रभावित करता है, यानी उसका ऑल ओवर डेवलपमेंट होता है। उसकी मतलब जो शिक्षण है, उस जो हमारा टीचर है, शिक्षण कौन करता है, teaching कौन करता है, हमारा टीचर, और वो उसका दायित्व क्या होता है कि वो बच्चे का ऑल ओवर डेवलपमेंट करे, यानी सर्वांगीण विकास एक टीचर के ही हाथ में होता है कि वही करेगा।
तो नेक्स्ट है, शिक्षण व्यक्तित्व के अनेक पक्षों को प्रभावित करता है, अर्थात शिक्षण से ज्ञानात्मक यानी ज्ञान से रिलेटेड, भावात्मक यानी इमोशन से रिलेटेड एवं क्रियात्मक यानी एक्टिविटीज से रिलेटेड तीनों पक्षों का विकास होता है। मतलब कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है, इमोशनल डेवलपमेंट होता है और उनकी एक्टिव स्किल्स का डेवलपमेंट होता है इसके अंदर। इसी तरीके से हम नेक्स्ट देखेंगे शिक्षण का ही फोर्थ पॉइंट जिसके अंदर है, शिक्षण में एक महत्वपूर्ण स्थान शिक्षक का होना अनिवार्य है। शिक्षण के अंदर यानी teaching, टीचर नहीं होगा तो teaching कैसे होगी, तो teaching के अंदर एक शिक्षक का होना अनिवार्य है, महत्वपूर्ण है एक टीचर एक शिक्षक के लिए, यानी शिक्षण teaching के लिए। नेक्स्ट है हमारा अनुदेशन के अंदर फोर्थ पॉइंट जिसके अंदर है अनुदेशन का संबंध शिक्षार्थी को किसी विषय विशेष से संबंधित ज्ञान प्रदान करने मात्र ही नहीं है। मतलब शिक्षण के एक तरीके से जो इंस्ट्रक्शन है वो क्या है, उसका संबंध शिक्षार्थी को किसी विषय विशेष के, मतलब टोटली हमें इसमें ये समझना है कि जो शिक्ष जो हमारा शिक्षण है वो तो हमें teaching भी सिखा रहा है और हमारा ऑल ओवर डेवलपमेंट भी कर रहा है, लेकिन जो अनुदेशन है वो हमें विषय से संबंधित कुछ नहीं बता रहा, वो हमें अन्य प्रकार के इंस्ट्रक्शंस दे रहा है दूसरे ज्ञान दूसरे ज्ञान से। मतलब उनका जरूरत उनका जरूरी नहीं है कि वो हमें teaching से ही रिलेटेड कोई इंस्ट्रक्शन दे कि आपको ये पढ़ना है या वो नहीं पढ़ना, या आपको ये कार्य करना है वो कार्य नहीं करना। इसके अंदर किसी भी प्रकार का इंस्ट्रक्शन हो सकता है किसी भी चीज से रिलेटेड। तो नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर फोर्थ सॉरी फिफ्थ इसके अंदर देखेंगे शिक्षक की उपस्थिति में जो प्रभाव छात्रों पर पड़ता है। मतलब जब शिक्षक उपस्थित होगा, शिक्षक प्रेजेंट होगा कक्षा में, तो उसका जो प्रभाव छात्रों पर यानी स्टूडेंट्स पर पड़ता है वैसा प्रभाव अनुदेशन में नहीं पड़ता। यानी शिक्षक का प्रभाव जो कक्षा में पड़ेगा बच्चों पर वो अनुदेशन में यानी इंस्ट्रक्शन के अंदर नहीं पड़ता। ऐसे ही हम इंस्ट्रक्शन के अंदर देखेंगे अनुदेशन शिक्षक के अभाव में भी संपन्न हो सकता है। मतलब अगर शिक्षक नहीं है तो भी हमारा जो इंस्ट्रक्शन है या अनुदेशन है वो दिया जा सकता है। वो अनुदेशन कोई भी स्कूल का प्रिंसिपल हो, स्कूल का कोई और टीचर हो या कोई नॉन टीचिंग स्टाफ हो या कोई भी हो, वो इंस्ट्रक्शन कोई भी दे सकता है और आपको वो मानना होगा। यानी आप छात्र हैं तो आपको अगर कोई इंस्ट्रक्ट कर रहा है तो वो इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करने होंगे। नेक्स्ट है हमारा शिक्षण के अंदर यानी teaching के अंदर, जिसके अंदर है शिक्षण औपचारिक एवं अनौपचारिक दोनों तरह से होता है। शिक्षण जो है, teaching जो है वो फॉर्मल भी होती है और इनफॉर्मल भी होती है। फॉर्मली आप teaching ले सकते हैं या इनफॉर्मली भी ले सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे इंस्ट्रक्शन के अंदर, जिसके अंदर है आमने सामने शिक्षक की उपस्थिति आवश्यक नहीं होती। मतलब जो ये हमारा अनुदेशन होता है, इंस्ट्रक्शन होता है, इसके अंदर आमने सामने शिक्षक की अनुपस्थिति आवश्यक नहीं है, कि शिक्षक का होना इसके अंदर आवश्यक नहीं है। इसी के अंदर नेक्स्ट हम देखेंगे इंस्ट्रक्शन के अंदर ही इस प्रकार के ज्ञान प्रदान करने को शिक्षण नहीं कहते। मतलब इस प्रकार का ज्ञान जो हमारे विषय से रिलेटेड ना हो, इस प्रकार के ज्ञान को प्रदान करने को शिक्षण नहीं कहते। इस प्रकार का ज्ञान कोई भी प्रदान कर सकता है, उसको teaching नहीं बोल सकते हम, ये सिर्फ एक इंस्ट्रक्शन ही कहलाएगी। सो लास्ट पॉइंट हम देखेंगे teaching के अंदर, जिसके अंदर है शिक्षण में बालक एवं सर्वांगीण विकास, मतलब बालक का जो सर्वांगीण विकास है उसका ऑल ओवर डेवलपमेंट है शिक्षण की देखरेख में होता है। यानी शिक्षण उसका एक तरीके से फैसिलिटेटर है कि सारी फैसिलिटीज शिक्षण, शिक्षक को यानी टीचर को बच्चे के सर्वांगीण विकास के लिए सारी फैसिलिटीज उसको प्रोवाइड करानी होगी। नेक्स्ट हम देखेंगे अनुदेशन के अंदर यानी इंस्ट्रक्शन के अंदर। इसके अंदर क्या है, अनुदेशन अपनी चरम सीमा पर पहुंचकर भी शिक्षण, शिक्षण का स्थान या शिक्षक का स्थान नहीं ले सकता। यानी अनुदेशन कैसा भी हो, इंस्ट्रक्शन कैसा भी हो, वो कभी भी एक टीचर का स्थान नहीं ले सकता या एक teaching का स्थान नहीं ले सकता। सो फ्रेंड्स, आज हमने पढ़ा शिक्षण एवं अनुदेशन यानी Teaching and instruction जो है हमारा वो किस तरीके से एक दूसरे से डिफरेंट है। तो दोनों के अंदर हमने कुछ पॉइंट्स देखे, लगभग सात आठ पॉइंट्स हमने देखे हैं जो आपको समझने के लिए लगभग काफी होंगे। फिर भी आपको अगर इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है या इस वीडियो में कोई पॉइंट आपको समझ में नहीं आया या आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। And thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें।